हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आप लोगों के लिए एक बहुत ज्यादा खुशखबरी की बात यह है कि जो टीम आनंद है, टीम उम्मीद है, ये आपके लिए लाइव लेक्चर्स लेके आ रहे हैं संभव बैच के थ्रू। तो हम आज डिस्कस करेंगे बेटा कि neet 2023 देना है तो उसके लिए हम फिजिक्स की तैयारी कैसे करें। तो फिजिक्स की तैयारी करने के लिए बेटा हम सबसे पहले बैच ज्वाइन करेंगे। तो हम सबसे पहले बैच से जुड़ेंगे। तो अभी हम डिस्कस करेंगे कि किस बैच से हम जुड़ सकते हैं और किस बैच को हमें फॉलो करना है। दूसरा, उसके बाद जब बैच का मिल जाएगा तो हमें कौन सा अपना शेड्यूल फॉलो करना है कि जो neet 2023 में हमारा फिजिक्स है उसमें हमारा बहुत अच्छा मार्क्स आए। तीसरा, हमारे लिए कौन सी बेस्ट बुक्स रहेंगी और कौन से बेस्ट रिसोर्सेज रहेंगे जिनसे हम पढ़ें। तो सबसे पहले बात करते हैं बेटा बैच की। तो neet उम्मीद जो टीम है वो आपके लिए सबसे बढ़िया बात यह है कि वो आपके लिए लेके आ रही है संभव बैच। ये जो संभव बैच है बेटा, ये लाइव आपको यूट्यूब पे मिलेगा। ये जो संभव बैच है बेटा आपको ये लाइव यूट्यूब पे मिलेगा। आप हमारे साथ यूट्यूब चैनल पे जुड़ सकते हैं और यूट्यूब चैनल पे जैसे ही आप जुड़ेंगे वहां पे संभव बैच आपको लाइव मिलेगा। तो लाइव हम आपस आप आपसे इंटरेक्शन करेंगे, लाइव हम आपकी क्लास लेंगे, लाइव आप इंटरेक्शन हमसे कर सकते हैं। ये बैच बेटा स्टार्ट कब से हो रहा है? ये स्टार्ट डेट है आपका ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई। 29 जुलाई को ये बेटा स्टार्ट हो रहा है। तो 29 जुलाई को आप हमारे साथ जुड़िए और अपनी जो neet 2023 की जो तैयारी है उसको और आगे बढ़ाइए। टाइमिंग, क्लासेस का टाइमिंग क्या रहेगा बेटा? डेली आपका 3 टू 4 पीएम और 4 टू 5 पीएम ये हमारा टाइमिंग रहेगा डेली क्लास का। यानी हमारा और आपका जो मुलाकात डेली होगा वो 3 से 4 पीएम या 4 से 5 पीएम होगा। और ये जो क्लास का जो डेज है वो मंडे टू सैटरडे 6 डेज होगा। मंडे टू सैटरडे 6 डेज होगा। इसका मतलब ये हो गया कि अगर मंडे को मान लेते हैं कि तीन से चार, तीन से चार फिजिक्स हो गया, चार से पांच आपका केमिस्ट्री हो गया, तो नेक्स्ट डे जो होगा 3 से 4 आपका केमिस्ट्री हो जाएगा, 4 से 5 बायो हो जाएगा, फिर उसके नेक्स्ट डे आपका बायो हो जाएगा और फिजिक्स हो जाएगा। यानी डेली आपको 2 लेक्चर्स मिलेंगे और 2 सब्जेक्ट के लेक्चर्स मिलेंगे और यही अल्टरनेट आपका चलता रहेगा। बट मंडे टू सैटरडे हमने क्लास कर लिया तो बट संडे को क्या करना है बेटा? संडे को हमें आराम नहीं करनी है। संडे को भी हमें क्या करना है? टेस्ट देना है और टेस्ट देना है और मंडे टू सैटरडे जितना भी हमने कर लिया है उसको रिवाइज करना है। मंडे टू सैटरडे हमने जितना कर लिया उसको क्या करना है बेटा? रिवाइज करना है, उसको छोड़ना नहीं है। तो डेली वीक का वीक ही कंप्लीट करके रखना है, क्योंकि आप अगर छोड़ते चले जाओगे ना तो पाइल अप होता चला जाएगा और बाद में आपको लगेगा कि यार ये तो ये छूटा हुआ है, ये नहीं हो पा रहा, तो ये कैसे करें, वो नहीं हो पा रहा, वो कैसे करें। तो आपको बेटा फिजिक्स में ये नहीं करना है, क्योंकि फिजिक्स में अगर आप ये नहीं करते हो, फिजिक्स में डेली टू डेली करते चले जाते हो, तो फिजिक्स धीरे धीरे जैसे जैसे स्टेप बढ़ते हैं फिजिक्स में, फिजिक्स आपको आसान होता चला जाएगा। तो आपको बेटा जो फिजिक्स में है, फिजिक्स में आपको डेली का डेली ही कंप्लीट करना है, इसी से आपका फिजिक्स बहुत स्ट्रांग होता चला जाएगा और 180 मार्क्स लाने का जो आपका सपना है वो पूरा जरूर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं बेटा आपका कि फिजिक्स का शेड्यूल कैसा होगा हमारा, जो अगर हम ये बैच ज्वाइन करते हैं तो बेटा सबसे पहले हम बात करेंगे ट्वेल्थ क्लास की।
सबसे पहले हम कवर करेंगे बेटा ट्वेल्थ क्लास का सिलेबस। तो ट्वेल्थ क्लास का सिलेबस हम कंप्लीट करेंगे वो बेटा अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी ही रहेगा। और जो स्टार्टिंग के जो चैप्टर्स रहेंगे, सबसे पहले बेटा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के बाद बेटा आता है कैपेसिटेंस, कैपेसिटेंस के बाद बेटा आता है आपका करंट, करंट के बाद बेटा आपका आता है मैग्नेटिज्म एंड मैटर, मैग्नेटिज्म। और इसमें मैग्नेटिज्म में हम सारे चैप्टर्स इंक्लूड कर लेते हैं, magnetic effect of electric current, magnetic effect of electric current, magnetic properties of material, earth magnetic field, आपका ईएमआई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन और एसी। तो ये मैग्नेटिज्म वाला जो पूरा यूनिट है वो इसमें कवर करेंगे। उसके बाद बेटा आपका मॉडर्न फिजिक्स, मॉडर्न फिजिक्स में आपका बोर्स मॉडल, एटॉमिक मॉडल और उसके बाद आपका nuclear physics, photo electric effect, X-rays, ये सारी कुछ हम चीजें डिस्कस करेंगे। और उसके बाद बेटा ऑप्टिक्स, ऑप्टिक्स में बेटा आपका रे ऑप्टिक्स, वेव ऑप्टिक्स, ये पूरा ट्वेल्थ का पोर्शन रहेगा। ट्वेल्थ का पोर्शन बेटा हम इसलिए पहले कवर करेंगे क्योंकि इसका वेटेज जनरली जो है वो बहुत जनरली ज्यादा ही रहता है। इसके जो क्वेश्चंस बनते हैं वो डायरेक्ट आपको क्वेश्चंस बनते हैं और डायरेक्ट फार्मूला बेस रहते हैं और डायरेक्ट आपको नंबर देते हैं और ज्यादा क्वेश्चन इसी पोर्शन से जनरली आते हैं। हम ऐसा कह नहीं सकते कि हमेशा आते हैं, बट जनरली ज्यादा क्वेश्चन जो है इसी पोर्शन से आते हैं। तो पहले हम वो क्वेश्चन पोर्शन कंप्लीट करेंगे जो हमारे लिए वेटेज रखता है। नेक्स्ट बेटा आपका जो फिर हम इलेवेंथ का कवर करेंगे। इलेवेंथ में एक पोर्शन आता है बेटा मैकेनिक्स। ये मैकेनिक्स बेटा स्टार्ट होता है आपका काइनेमेटिक्स से लगा के फ्लूइड मैकेनिक्स तक, काइनेमेटिक्स से लगा के फ्लूइड मैकेनिक्स तक बेटा जितने भी चैप्टर्स हैं वो सारे के सारे चैप्टर्स इसमें इंक्लूड होते हैं, ठीक है। फ्लूइड मैकेनिक्स तो काइनेमेटिक्स डिस्कस करेंगे, फ्लूइड मैकेनिक्स डिस्कस करेंगे, पूरा मैकेनिक्स का पोर्शन आ जाएगा। उसके बाद जो इलेवेंथ के चैप्टर चैप्टर्स बचते हैं बेटा आपका heat and thermodynamics, heat and thermodynamics separate unit है जहां पे हम हीट और उसकी बात करेंगे। फिर उसके बाद एक यूनिट बचता है बेटा आपका S H M, S H M waves and sound waves. ये हमारा चैप्टर्स का रहेगा शेड्यूल। तो इस तरीके से हम पहले पहले बेटा ट्वेल्थ कंप्लीट करेंगे, फिर इलेवेंथ के सारे टॉपिक्स कंप्लीट करेंगे। अब जब सब कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद बेटा क्या, उसके बाद हम क्या करेंगे, रिवीजन पे आएंगे। यानी इलेवन ट्वेल्थ तो सारा कंप्लीट कर लिया, अब इलेवन ट्वेल्थ का हम फिर क्या करेंगे, वापस रिवीजन करेंगे कि इलेवन ट्वेल्थ का जो पोर्शन हमने कंप्लीट किया कि वो हमें कितना रिटेन हुआ है, हमारे माइंड में कितना वो बैठा है, वो रिवीजन हमारा रिटेन कर देगा।
अब जितना रिटेन किया है तो वो रिटेन करने के लिए, उसको टेस्ट करने के लिए आपको मॉक टेस्ट लगाना ही पड़ेगा बेटा। तो जितने ज्यादा मॉक टेस्ट लगाओगे आपको उतना ही कॉन्फिडेंस आता चला जाएगा, उतने ही आप 180 मार्क्स के नजदीक आते चले जाओगे फिजिक्स में। तो बेटा आपको अगर फिजिक्स में 180 लाना है तो ये शेड्यूल आपको फॉलो करना ही पड़ेगा। डेली का डेली अगर आप ये फॉलो करते हो तो आपको फिजिक्स में 180 आउट ऑफ 180 आ ही जाएगा। बेटा देखो, जनरली कोई बात नहीं करता कि हम फिजिक्स में 180 आउट ऑफ 180 लाएंगे, सब ये बोलते हैं कि 130, 40, 50 भी आ जाएगा तो हम बहुत अच्छे हैं, बट हम टारगेट लेके चलेंगे और 180 का मार्क्स का। और ये मैं आपको गारंटी दिलाता हूं कि आप अगर फिजिक्स का schedule as it is follow करेंगे तो आपका 180 आउट ऑफ 180 जरूर आएगा बेटा। नेक्स्ट बात करते हैं कि हम कौन-कौन सी बुक्स की बात करेंगे बेटा। तो हमारे लिए जो सबसे बेसिक बुक्स है वो है हमारा बेटा एनसीईआरटी। हमें एनसीईआरटी को हर हाल में फॉलो करना है, उसका सीक्वेंस फॉलो करना है, उसके स्टेप्स फॉलो करने हैं, उसी से रिलेटेड हमारे थ्योरी क्वेश्चंस वो सारा कुछ फॉलो करना है। एनसीईआरटीज में बेटा आपका थ्योरेटिकल पोर्शन आ जाएगा, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर्स आ जाएगा और एनसीईआरटी के जो क्वेश्चंस हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट आपका डीपीपी, हर क्लास के एंड में आपको एक डीपीपी मिलेगा, उस डीपीपी को उसी टाइम सॉल्व करिए क्लास के बाद, और सॉल्व करने के बाद जो आपके डाउट्स हैं वो आप हमारे साथ दोबारा नेक्स्ट लेक्चर में आप इंटरेक्शन करिए कि सर ये मेरा डाउट था, बताइए। और जो सबसे इंपॉर्टेंट है बेटा पीवाईक्यूज, पीवाईक्यूज बेटा सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाते हैं क्योंकि ये है बेटा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, ये है हमारे बेटा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हमारे लिए इत-, ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाते हैं बेटा क्योंकि अगर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सारे समझ लेते हैं, अच्छे से कर लेते हैं, तो हमको एक चीज समझ में आ जाता है कि neet किस टाइप के क्वेश्चंस पूछता है, दूसरा किस कॉन्सेप्ट पे वो ज्यादा क्वेश्चन पूछता है, तीसरा neet क्या करता है, अपने क्वेश्चंस को रिपीट करता है, कभी डाटा चेंज कर लेगा या तो कभी कभार एज इट इज ही क्वेश्चन दे देता है। इस बार भी ऐसे कुछ बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे आए थे जो एज इट इज ही पिछली बार भी आए थे, अभी भी वैसे ही दे दिए। तो अगर आप पीवाईक्यू कर लेते हैं तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि आपको क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कैसे करना है। और अगर पीवाईक्यू आप कर लेते हैं तो आपका 50% पेपर फिजिक्स का एज इट इज ऐसे ही हो जाएगा, आपको ज्यादा उसमें मेहनत करनी नहीं पड़ेगी। और जो 50% पेपर जो आता है वो भी पीवाईक्यू के कॉन्सेप्ट पे ही आता है, बट थोड़ा सा डिफरेंट होता है, उसको भी हम आगे उसी के कॉन्सेप्ट्स को समझ के आगे कर सकते हैं। तो अगर हमने ये बुक्स और ये सब चीजें फॉलो किया तो हमारा जो फिजिक्स है वो आपका 180 मार्क्स की तरफ आगे बढ़ता चला जाएगा। तो बात थी बेटा आपका, ये तो बात थी हमारी कि, अ, संभव बैच ज्वाइन करने की, बट हमारा एक बैच चल रहा है एकलव्य बैच। हमारे साथ अगर प्लस कोर्स में जुड़ना चाहते हैं तो एकलव्य बैच ज्वाइन करिए। ये भी neet 2023 के प्रिपरेशन के लिए है, इसमें भी same as it is schedule ही फॉलो होगा। ये बेटा आपका 21 जुलाई से स्टार्ट हो चुका है, आप इस पे इनरोल करिए। अगर आप कोड आनंद यूज करते हैं तो आपको यहाँ पे 20% डिस्काउंट भी मिलेगा। और अगर आपको कोई क्वेरी है, आपको कुछ जानकारी चाहिए तो आप इस हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हैं। आप हमारी वेबसाइट से भी जुड़ सकते हैं और आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जहां पे आपको जानकारी मिलती रहेंगी।
तो बेटा ये था सारा बुक्स और इस रिसोर्सेज के लेके। तो बेटा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, आपको हम आप हमारे साथ अगर जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को लाइक करिए, आपस में अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए जो पढ़ना चाहते हैं, हमारे साथ जुड़ के पढ़ना चाहते हैं और फिजिक्स में 180 आउट ऑफ 180 लाना चाहते हैं। और कमेंट में आप ज़रूर बताइए कि आपका फिजिक्स का टारगेट क्या है, कि आप फिजिक्स में कितने मार्क्स लाना चाहते हो। तो बेटा ये था आपका संभव बैच की जानकारी। आप हमारे साथ जुड़िए और पढ़िए और अपनी neet के जो डॉक्टर बनने का सपना है उसको पूरा करिए। Thank you.